लास्ट क्लास में हमने बात की थी विस्कोसिटी की। किसकी बात की थी? अब उसके आगे चल रहे हैं। एक तो बात करेंगे हम सरफेस की, सरफेस टेंशन की, दो चीजें, और वाटर के जो मॉलिक्यूल है उसके इन्फ्लुएंस की, ठीक है। एक, एक वाटर का मॉलिक्यूल लेंगे, उसका कहां कहां तक असर पड़ता है, उसका इन्फ्लुएंस कहां तक होता है उसकी, और, और बात करेंगे कि जो दो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं वो किस तरीके की फोर्स रखते हैं अपने साथ और दूसरे के साथ, ठीक है। तो जरा ध्यान दो। सबसे पहले बात आती है सरफेस की। अब इस टॉपिक पे ध्यान देंगे। सबसे पहले मैंने आपसे पूछा कि हम बात किसकी कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं फ्लूइड की, और फ्लूइड में भी अभी तो मैं आपसे बात कर रहा हूं लिक्विड की, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बात करता हूं लिक्विड की, किसकी बात करता हूं? लिक्विड की। तो लिक्विड के अंदर क्या आता है, जरा ध्यान दो। लिक्विड ये रहा, और इसके अंदर ये दो मॉलिक्यूल्स हैं लिक्विड के, ठीक। इस एक मॉलिक्यूल का अपना एक स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस होगा, स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस, जहां पे अपना असर दिखाएगा। जैसे ये, ये इसका स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है, ठीक है। अब इस स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस के पास किसी दूसरे का स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस आए या कोई दूसरा मॉलिक्यूल आए तो उसको अट्रैक्ट या रिपेल करेगा, ठीक, ठीक है। अब अगर दो एक जैसे लिक्विड के मॉलिक्यूल्स हो तो उनके बीच में जो फोर्स होगी वो होगी कोहेसिव फोर्स। कोहेसिव फोर्स क्या होती है? Force between two similar kind of molecules, ठीक। और अगर दो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स हो तो, जैसे एक कंटेनर है, इस कंटेनर का ये एक मॉलिक्यूल है, ये हाँ ये ग्लास है और ये लिक्विड है। अब ग्लास और लिक्विड के बीच में कौन सी फोर्स होगी? इनके बीच में होगी एडहेसिव। अब ये दो बात समझ आ गई, कोहेसिव और एडहेसिव, ठीक, ठीक है। तो हमने बात करी आपसे फोर्स बिटवीन टू मॉलिक्यूल्स, और वो क्या निकल के आई? कोहेसिव और adhesive. Cohesive between two similar molecules और adhesive between two different kind of molecules. इसमें तो कोई परेशानी नहीं है। तो पहले तो हमने कोहेसिव एडहेसिव फोर्स की बात करी, फिर ये देखा कि वो कोहेसिव और एडहेसिव फोर्स जो है वो किन तरीके की चीजों के बीच में। अब हम ये बात कर रहे हैं आपसे कि कोहेसिव फोर्स ज्यादा होगी तो क्या होगा, एडहेसिव फोर्स ज्यादा होगी तो क्या होगा, या दोनों इक्वल होंगे तो क्या होगा। अगर कोहेसिव फोर्स इक्वल हो एडहेसिव फोर्स के, ठीक है, तो जिस कंटेनर के अंदर वो भरा हुआ है आपका लिक्विड, वो उस पे एक फ्लैट करके सरफेस बनाएगा। फ्लैट सरफेस क्यों बनाएगा? वो जितनी फोर्स रखता है अपने मॉलिक्यूल के साथ उतनी ही फोर्स रखता है वो ग्लास के मॉलिक्यूल के साथ। लेकिन अगर कोहेसिव फोर्स ज्यादा हो एडहेसिव फोर्स से तो क्या होगा, वो खुद को ज्यादा पसंद करता है अपने जैसे मॉलिक्यूल्स को, तो वो उस, उस कंटेनर में बीच में ज्यादा इकट्ठा हो जाएगा और कंटेनर से दूर भागेगा। तो कैसी सरफेस बनाएगा? कॉन्वेक्स, अपर मेनिस्कस या कॉन्वेक्स, ठीक है। अच्छा, अगर मैं आपसे बात करूँ कि वो कंटेनर में इस तरीके से कंटेनर पे चढ़ रहा है, तो इसका मतलब उसकी कोहेसिव फोर्स कम है, खुद से नहीं प्यार करता ज्यादा, वो दूसरे मॉलिक्यूल से ज्यादा प्यार कर रहा है, वो है एडहेसिव फोर्स, ठीक है। तो इसका मतलब अगर वो ग्लास के मॉलिक्यूल से ज्यादा प्यार कर रहा है, कौन? ये, ये मैं लिक्विड के मॉलिक्यूल बना रहा हूँ व्हाइट कलर के, ये देखो, ये, ये लिक्विड के मॉलिक्यूल है, और ग्लास के कहाँ है भाई? ये रहे। अगर ग्लास के मॉलिक्यूल्स का उस, उसके साथ ज्यादा अटैचमेंट है तो वो कौन सी फोर्स होगी? Adhesive force. अगर एडहेसिव फोर्स कोहेसिव फोर्स से ज्यादा है, अगर एडहेसिव फोर्स कोहेसिव फोर्स से ज्यादा है तो इस तरीके से वो ग्लास के ऊपर चढ़ेगा। फिर इसको हमने नाम दिया क्या? मेनिस्कस। क्या नाम दिया? मेनिस्कस। तो मेनिस्कस में क्या होता है, ये है आपका अपर मेनिस्कस, लोअर मेनिस्कस, ये है अपर मेनिस्कस और ये है फ्लैट मेनिस्कस, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आई? दोबारा देखो तो कोहेसिव फोर्स एडहेसिव फोर्स के बारे में हमने देखा, कोहेसिव फोर्स और एडहेसिव फोर्स से सरफेस में क्या चेंज आया इसके बारे में देखा। अब मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि अगर किसी की सरफेस आपको दिखाई देती है, अगर किसी की सरफेस आपको दिखाई देती है तो वो सरफेस किस तरीके की दिखाई देती है, जरा उस पर ध्यान दो। देखना क्या बोला बेटा, अगर मैं इसकी सरफेस देखूँ इस लिक्विड की, देखो जैसे ये लिक्विड है ये लिक्विड के मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है। और एक कोई भी एक स्फीयर खोल के देखता हूं मैं ये, तो क्या इस स्फीयर पे अपने मॉलिक्यूल से कोई अट्रैक्शन है, और क्या उससे एयर के मॉलिक्यूल से भी कोई अट्रैक्शन है? तो यहाँ पे दो तरीके की फोर्स यहाँ पे भी आ गई। ये लिक्विड की लेयर ऊपर कौन सी है, एयर के मॉलिक्यूल्स के साथ उसका इंटरेक्शन, और नीचे किसके साथ है इंटरेक्शन, अपने मॉलिक्यूल के साथ इंटरेक्शन। तो यहाँ पर भी आपको कोहेसिव और एडहेसिव दिखाई दे रहा है, जरा देखना। ये लिक्विड, ये लिक्विड की सरफेस, ये लिक्विड के मॉलिक्यूल्स, और इस मॉलिक्यूल की ये फोर्सेस, कौन सी फोर्स, अपने जैसे मॉलिक्यूल के साथ कोहेसिव फोर्स, और ऊपर एयर के साथ कैसी फोर्स, एडहेसिव फोर्स। क्या ये बात क्लियर हुई आपको, कोहेसिव और एडहेसिव वाली? ठीक है, एक तो हम इस, हाँ, एक तो हम इस, इस बात को समझे। दूसरा, अब मैंने आपसे कहा इस सरफेस को ना, जो अभी फ्लैट दिखाई दे रही है, इसको, इसका व्यू चेंज करो और इसको देखो ऊपर से, टॉप व्यू देखो, तो ये आपका कंटेनर है, ये लिक्विड की सरफेस है। लिक्विड की जो सरफेस है उस पर फोर्स लग रही है, कैसे, ऐसे, और इसको, इसको इस तरीके से खींचा जा रहा है परपेंडिकुलरली। कैसे खींचा जा रहा है, परपेंडिकुलरली। जैसे ये एक लाइन है, इस लाइन को ऊपर भी खींच रहा हूं मैं, नीचे भी खींच रहा हूं, ऊपर भी खींच रहा हूं, नीचे भी खींच रहा हूं, ठीक बात। तो जब मैं इस लाइन को ऊपर और नीचे खींच रहा हूं तो हो क्या रहा है, तो यहां पर एक टेंशन क्रिएट हो रही है। क्या क्रिएट हो रही है, टेंशन। क्या था, टेंशन फोर्स थी, लेकिन ये लगती थी लीनियरली दो अपोजिट डायरेक्शन में। दिखाऊं क्या हमने ऐसी कोई बेटा टेंशन पड़ी है किसी स्ट्रिंग में लगती है? तो इसी तरीके से यहां पर भी ये लीनियरली एक इधर और एक उधर, ये इधर और उधर पड़ रही है। तो ये टेंशन तो है, लेकिन ये सरफेस बनाने की मदद, मदद करती है सरफेस बनाने में, तो उसका नाम पड़ गया सरफेस टेंशन। सिंबल एस से दिखा लो, सिग्मा से दिखा लो, आपकी मर्जी। होती क्या है ये, फोर्स पर यूनिट लेंथ। तो ये खाली टेंशन नहीं है, खाली टेंशन तो सिंपल फोर्स होती थी। जब हमने इसको पिछले चैप्टर में पढ़ा था टेंशन के नाम से, तब ये क्या थी, खाली एक फोर्स थी, लेकिन अब ये फोर्स पर यूनिट लेंथ है, इसका मतलब सरफेस टेंशन है। कौन सी टेंशन है, इसको पकड़ के रखो, sigma, surface tension, force per unit length, ठीक। तो यूनिट भी इसकी बदल गई, न्यूटन पर मीटर, ठीक। यहां तक बात समझ में आई, ठीक है। अब फिर से एक बार सरफेस बनाना, ये लिक्विड, ये लिक्विड की सरफेस, ये लिक्विड, ये लिक्विड की सरफेस, एक ये लिक्विड और ये उसकी फ्लैट सरफेस, ये तीनों सरफेस है। क्या इन तीनों सरफेस पे ही वो सरफेस टेंशन लग रही होगी फोर्स पर यूनिट लेंथ? हाँ जी लग रही होगी। अब एक एक करके बात को समझो, यहाँ पर फोर्स पर यूनिट लेंथ नाम की एक <coughs> सॉरी फोर्स लग रही है, ठीक है, जिससे, जिससे ये जो सरफेस है ये खिंची रहती है, तनी रहती है, ठीक है। अब ये जो सरफेस है इसको स्ट्रेच करने के बाद हमने एक परत बना दिया। क्या बना दिया? परत मतलब मेम्ब्रेन। क्या? मेम्ब्रेन। ये मेम्ब्रेन है, ठीक है। और हल्का फुल्का हिलाओगे तो मेम्ब्रेन टूटेगी नहीं। जैसे वो पानी की बोतल दियो बेटा, धीरे से ही दियो, नहीं तो सारी मेम्ब्रेन यहाँ तक आते आते टूट जाएगी। देखो अगर आप इस पानी की बोतल को देखते हो, ठीक है, offline वाले बच्चों को दिखेगी, वो भी साफ नहीं दिखेगी क्योंकि ग्रीन कलर की बोतल है, दिख जाएगी? हाँ दिख रही है। देखो इस बॉटल को देखते हो तो आपको यहाँ पे एक मेम्ब्रेन दिखेगी, ठीक है। जो ऑनलाइन वाले बच्चे हैं वो कल वीडियो में देख लेना, ये दिख रही है मेम्ब्रेन हिलती हुई, है ना? ये डिस्क जैसी लगती है जैसे कोई प्लेट हिल रही हो, लग रही है ना? तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप, अगर आप इस तरीके से सरफेस को हिला रहे हो तो ये इसको कोई चीज खींचे हुए जो इसके मॉलिक्यूल्स को ज्यादा हिलने डुलने नहीं दे रही। थोड़ी सी मेम्ब्रेन पी ले,
जैसे कोई चीज़ इसके अंदर डालोगे और उसको रोटेट करते तो वो चीज़ वहीं रहती है, वो साथ साथ अंदर ऑपोजिट डायरेक्शन में।
हाँ, इसका मतलब ये हुआ अगर मैं इसके ऊपर कोई चीज जेंटली प्लेस करूँ तो वो बैठ सकती है, बशर्ते वो सरफेस टेंशन ना तोड़ दे। क्या ना तोड़ दे? सरफेस टेंशन तोड़ने के बहुत सारे तरीके हैं। सरफेस टेंशन तोड़ने के बहुत सारे तरीके, कौन कौन से तरीके मैं बताऊँगा आपको, पहले यहाँ पर ये ध्यान दो। अब यहाँ पर मैंने आपसे पूछा कि इन तीनों की सरफेस देखो, तो सरफेस तो तुमने देख ली। अब इन तीनों लिक्विड, अब ये तो तुम्हें पता चल गया, ये लिक्विड ए है, ए इस टाइप का, ये लिक्विड बी है इस टाइप का, और ये लिक्विड सी है इस टाइप का, ठीक है। इनकी ड्रॉप बनाना जरा, तो इनकी ड्रॉप बनाई, लिक्विड ए की ड्रॉप देखी मैंने, क्यों सरफेस से इतना चिपक रही है फिर से? क्योंकि इसकी कोहेसिव फोर्स ज्यादा, एडहेसिव फोर्स ज्यादा है, इसकी एडहेसिव फोर्स ज्यादा है कोहेसिव फोर्स से, ठीक। और अगर इसकी कोहेसिव फोर्स ज्यादा होती तो, तो क्या ये उतनी सरफेस से चिपकती या दूर भागती? दूर भागती, तो ऐसे एक स्फेरिकल बॉल बना लेती, ठीक है, जैसे मर्क्यूरी। और इसमें कोहेसिव फोर्स बिल्कुल बराबर है एडहेसिव फोर्स के, तो काफी हद तक ये ऐसे फ्लैट रहेगी ये ड्रॉप, ठीक है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं तीनों ड्रॉप के अंदर एंगल पता लगाओ। तो जो डूबी हुई सरफेस है, कौन सी सरफेस लेनी है ऑनलाइन वाले बच्चों, कौन सी सरफेस लेनी है? जो डूबी हुई सरफेस है उसके साथ एक टेंजेंट लो तो क्या एंगल बनता है? Acute angle. और यहाँ पे भी डूबी हुई सरफेस के साथ लो तो, और यहाँ पे एक्यूट एंगल, ऑब्ट्यूज और राइट एंगल। ठीक, क्या ऊपर भी ऐसा ही बनना चाहिए? ये रहा वो टेंजेंट और ये रहा आपका डूबी हुई surface, acute obtuse right angle. गलत है तो टोको बच्चों, यहां तक बात ठीक है ऑनलाइन वाले बच्चों? ठीक है, तो यहां से कोहेसिव एडहेसिव फोर्स का एंगल से भी हमने देख लिया। इसका नाम है, इस एंगल का नाम है एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। कहां लिखूं जगह पर भी, इसका नाम क्या है बेटा? एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। ये लो, ये लो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट। तो एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट कौन सा एंगल है? ये वो एंगल है जो मेनिस्कस के टेंजेंशियल लाइन का बनता है उस लाइन से जो डिप्ड है लिक्विड के अंदर। ऊपर वाली लाइन से मत बना देना बेटा, वहां गलत आ जाएगा। लो बना के दिखाता हूं, वहां सब कुछ उल्टा लगेगा। अगर इससे बना दूं तो ठीक है, ये रेड वाला पार्ट आपको नहीं बनाना। जरा यहां तक देखो फिर आगे चलते हैं। अब जरा ध्यान दो, अब बात आती है कुछ पॉइंट्स की तरह ध्यान देते हैं। वो कहता है कि अगर मैं सरफेस टेंशन की बात करूं <clears throat> तो सरफेस टेंशन क्या है? Surface tension is the property by virtue of which the free surface of liquid at rest behave like a elastic stretched membrane. एक खिंची हुई मेम्ब्रेन के जैसा बिहेव करती है। ठीक है, अब ये खिंची हुई मेम्ब्रेन में और नॉर्मल मेम्ब्रेन में क्या फर्क है? आपने घर में चादर बिछाई है, अगर वो चादर लूज पड़ी हो तो वो क्या स्ट्रेच्ड होती है? नहीं। तो वो अगर आप दोनों तरफ से खींच लेते हो तो स्ट्रेच बन जाती है, तो एक मेम्ब्रेन बन जाती है, एक परत बन जाती है। अगर आप उसके ऊपर कोई चीज डालोगे तो वो उसको रीबाउंस कर देगी। कभी सोच के देखो एक बारी, ठीक है। तो वो वाली मेम्ब्रेन बन जाती है। Membrane tending to contract so as to occupy minimum surface area. अपने आप को इस तरीके से वो टेंड टू कॉन्ट्रैक्ट कर लेती है, अपने आप को इस तरीके से सिकोड़ लेती है कि वो कम से कम एरिया ले। क्या ले? कम से कम एरिया। अच्छा, अब वो कहता है, इसके मैंने इसके बारे में तो बता दिया जो आपका फॉर्मूला निकला, force is equals to force divide by length is equals to surface tension. अब वो कहता है जो पार्टिकल्स होते हैं, पार्टिकल्स जो होते हैं सरफेस पे, उनके पास ज्यादा एनर्जी होती है एज कंपेयर टू जो उनके नीचे पार्टिकल्स होते हैं। क्यों? क्योंकि जो पार्टिकल सरफेस पे हैं उनके पास कौन सी एक्स्ट्रा एनर्जी है? Surface energy. अब ये सरफेस एनर्जी कौन सी एनर्जी है? वो एनर्जी जो किस फोर्स से पैदा हुई है, वो फोर्स जो वो सरफेस टेंशन की वजह से एक्सपीरियंस कर रहे हैं। अब उस सरफेस एनर्जी की बात करेंगे हम, ठीक है, करते हैं।
कुछ एग्जांपल्स दे रहा है सरफेस टेंशन के, वो मैं अभी देख के बताता हूँ आपको। एक बारी सरफेस एनर्जी पे आ जाए। अब सरफेस एनर्जी की अगर हम बात करें आपसे, तो सरफेस एनर्जी के लिए हमने एक केस लिया। देखो सरफेस एनर्जी, पहले सरफेस लो, एक मेटल की वायर लो, ले ली। इस मेटल की वायर पे कुछ इस तरीके की मेटल की वायर बनाओ जो डी शेप, कैसी हो, डी शेप, और उसकी मेटल की वायर पे दूसरी वाली वायर को, जो एक वायर मूवेबल हो, उसको चलाओ। ठीक है, चलाते हमने इस वायर को यहां रखा, ठीक, मूवेबल वायर को, और यहां पर, यहां पर सोप फिल्म लगा दी। क्या लगा दी? सोप फिल्म। ठीक है, कैसे लगाते हैं देखो, एक वायर लो, साबुन में अपने हाथ करो, साबुन के पेस्ट में, और उसके बाद ऐसे करके लगा दो। ऐसे करा भी होगा, नहाते हो, हाँ, या उसमें डाल दो
फिर इस वायर को उसमें नहीं डाल
भी कर देंगे।
लिक्विड सोप में, है ना। हाँ हाँ, करते रहते हैं ना, जब अपन नहाते तो उल्टी सीधी हरकतें नहीं करते, ये उसमें से एक है। तो अब वो कहता है इस वायर को मैं इधर फोर्स लगा के या उधर फोर्स लगा के खींच या धकेल सकता हूं, कर सकता हूं ऐसा। जब मैं इस वायर को इस तरफ खींचूंगा, इस तरफ ड्रॉ करूंगा या उस तरफ खी-, दबाऊंगा, तो उससे सरफेस पे फर्क पड़ेगा। किस पे फर्क पड़ेगा? सरफेस पे फर्क पड़ेगा, और वो कुछ इस तरीके से स्ट्रेच हो जाएगी, यहां से यहां तक। तो मैंने आपसे पूछा अगर मैं उसको यहां से इस तरफ खींचूं तो क्या होगा, तो आप कहोगे भैया एरिया बढ़ेगा। अच्छा, तो यहां पर ये क्या चीज आई, डेल्टा एक्स का चेंज, ये क्या है, उसकी लेंथ एल, और ये क्या अप्लाई करी आपने, फोर्स। तो ये लेंथ एल जो है, ये इस, ये वाली साइड, ये तो फिक्स है, इसको चेंज नहीं कर रहा मैं, मैं किसको चेंज कर रहा हूं जरा देखना, मैं चेंज कर रहा हूं इसकी विड्थ को। तो यहां पर एक चेंज इन एरिया आ गया, क्या आ गया, चेंज इन एरिया, और वो क्या है, लेंथ इनटू वो ब्रेड्थ, जो चीज जिसमें चेंज आया। इतनी बात ठीक है, ठीक है, लेकिन मुझे तो एनर्जी निकालनी है, तो वर्क डन पे पहुंचो। एनर्जी निकालनी तो क्या निकालना पड़ेगा, वर्क डन। वर्क डन क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट कितना करा है इसने, इसने कितना डिस्प्लेसमेंट किया है, ये यहां थी और यहां आ गई, कितना डिस्प्लेसमेंट किया है, डेल्टा एक्स। तो अगर इसने डेल्टा एक्स डिस्प्लेसमेंट किया है तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला लगाया। अभी तो बताया था कि सिग्मा होता है फोर्स पर यूनिट लेंथ, उठा के उधर ले जाओ तो फोर्स क्या हो जाएगा, सिग्मा इंटू लेंथ। इस चीज को उठा के इधर रख दो तो डेल्टा वर्क डन क्या बन जाएगा, sigma into length into dx. अब इसको आप लिख सकते हो कि ये है सरफेस टेंशन मल्टीप्लाई में चेंज इन एरिया, ये है आपका चेंज इन वर्क डन, ठीक है। या चेंज इन एनर्जी या सरफेस एनर्जी क्या है, चेंज इन वर्क डन के इक्वल। सरफेस एनर्जी को आप यू से दिखाओ या कैपिटल एस से दिखाओ, आपकी मर्जी, is equals to sigma into change in area. अगर चेंज इन एरिया वन मीटर स्क्वायर हो तो सरफेस टेंशन ही सरफेस एनर्जी बन जाएगी। तो सरफेस एनर्जी, सरफेस एनर्जी वो सरफेस टेंशन है जो एक मीटर स्क्वायर एरिया चेंज करने के काम आती है। ये डेफिनेशन देने के काम आ गया तुम्हारे। या आप ये कह सकते हो कि अगर सरफेस एनर्जी को आप एरिया से डिवाइड कर दो, सरफेस एनर्जी को किससे डिवाइड कर दो, एरिया से, तो आपके पास एक एनर्जी डेंसिटी आ जाएगी। एनर्जी डेंसिटी किसकी एनर्जी डेंसिटी? सरफेस की। सरफेस एनर्जी डेंसिटी वो किसके इक्वल होगी? सरफेस टेंशन के। तो सरफेस टेंशन क्या है? सरफेस टेंशन है सरफेस एनर्जी डेंसिटी। ज्यादातर हम ये वाली चीज यूज करते हैं, ठीक है। यहां तक बात समझ में आ गई, क्लियर है? क्या इसी को मैं प्रेशर में भी यूज कर सकता हूं? अभी थोड़ी देर में करेंगे। क्यों प्रेशर में यूज करेंगे? क्योंकि वर्क डन का एक फॉर्मूला प्रेशर के साथ भी है, चेंज इन वॉल्यूम का पढ़ रखा है ना। पहले यहां तक की बात समझो, फिर आगे बढ़ते हैं। अगर मैं आपसे ये कहता हूं, एक तो ये बताया आपको सरफेस एनर्जी के लिए, एक ये देखो, ये एक कंटेनर है, ठीक है, इसकी ये सरफेस है, लेकिन यहां पे लिक्विड की और बहुत सारी लेयर्स है, है लेयर्स। आपने इस कंटेनर को हीट दी, हीट दी, हीट देने से क्या लगता है आपको, ये जो नीचे वाली लेयर है ये उठ के ऊपर जाएगी, ठीक है। अच्छा, एक लेयर नीचे से ऊपर उठ के जाएगी तो क्या करेगी, नीचे से ऊपर जाने में उसको डिस्प्लेसमेंट करना पड़ेगा। डिस्प्लेसमेंट करने के लिए उसे वर्क डन लगाना पड़ेगा। वो जो वो वर्क डन लगाएगी उसके लिए कोई ना कोई एनर्जी चाहिए होगी, तो वो क्या बन जाएगी आपकी। तो सरफेस एनर्जी की डेफिनेशन यहां से भी दे सकते हो आप कि एक लेयर को डिस्प्लेस करके नई लेयर लाने में जो एनर्जी लगती है वो क्या है आपकी सरफेस एनर्जी। क्लियर है यहां तक बात? ठीक है, तो ये सरफेस एनर्जी वाला टॉपिक समझ में आ गया, जरा समझो यहां तक, फिर आगे बढ़ते हैं। अगर मैं इस केस को ऐसे लेता हूं, देखो ये और ये आपकी वायर, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि ये वायर अंदर की तरफ जाए? हाँ हो सकता है। अब आप बताओ इस वाली में क्या हुआ था, ये कैसा एरिया था इस वाले केस के लिए? पॉजिटिव, और इस वाले में क्या होगा एरिया, एरिया क्या होगा? Minus L D x. क्या डिफरेंस आएगा? तो यहां सरफेस एनर्जी इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी? तो यहां पर सरफेस एरिया का जो हमने फॉर्मूला निकाला वो सीधा सीधा किस चीज पे डिपेंड करता है? देखो जो सरफेस एनर्जी का हमारा फॉर्मूला है वो डिपेंड करता है सरफेस टेंशन पे, जी बिल्कुल, लेकिन साथ के साथ चेंज इन एरिया पे भी करता है।
अब वो चेंज इन एरिया पॉजिटिव है या नेगेटिव है? अगर वो चेंज इन एरिया पॉजिटिव है, अगर वो चेंज इन एरिया बढ़ रहा है, ठीक है, मैं ड्रैग करके उसको दूर लेके जा रहा हूँ, तो वो चेंज इन एरिया पॉजिटिव है, और अगर कम कर रहा हूँ तो वो चेंज इन एरिया नेगेटिव है, उस चीज पे काम करेगा। ठीक है, यहां तक बात समझ में आई? क्लियर है? ठीक है, हाँ जी बेटा। हम्म हम्म अच्छा, वो देखते हैं एक बार, जरा ध्यान दो। अब यहां पर बात आती है सरफेस की। अगर मैं आपसे बात करूं सरफेस या लेयर या लेमिना की लिक्विड के लिए, तो लिक्विड ब-, लिक्विड बबल या लिक्विड के लिए सोप की कितनी, लिक्विड की कितनी लेयर होती है? एक लेयर। लेकिन अगर यही मैं बात करूं आपसे सोप के लिए, तो सोप की कितनी लेयर हो जाती है? दो लेयर। अब इसकी बात हम यहां पर करते हैं, ड्रॉप। ड्रॉप मतलब पानी की बूंद, क्लियर है? लिक्विड ड्रॉप, ठीक। अब बबल किसका? एयर का। अगर एयर का बबल है तो ये एक ही लिक्विड की, ये उस लिक्विड की फिल्म है जिसके अंदर एयर भरी हुई है। बाहर क्या है? एयर। अंदर क्या है? एयर। क्या लग रहा है आपको, कुछ प्रेशर वेशर का फर्क है या बराबर है? इक्वल है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, आपने कहा नहीं सोप की होती तो, तो क्या कोई फर्क होता? सोप की तो दो लेयर होती है, अंदर एयर, बाहर एयर, कोई फर्क नहीं है, कोई फर्क नहीं है। तो ये एक लिक्विड की लेयर है, जल्दी टूट जाएगी या दो लेयर जल्दी टूटेगी? एक लेयर। तो इसका मतलब सोप, सोप का बबल जो है वो ज्यादा देर टिकेगा लिक्विड के बबल से, ठीक है, एयर बबल से, ठीक है। तो ये ड्रॉप है लिक्विड की, है ना। तो ये बात समझ में आ गई आपके? तो यहां पर हमें लिक्विड का पता चल गया। अब इस चीज को देखना जरा, ये क्या है? ये लिक्विड है। मैं बात कर रहा हूं शीतल से। शीतल, ये एक एयर का बबल है, देख रही है? चारों तरफ क्या है बता, आज ही बता दे बेटा। चारों तरफ है लिक्विड, इसके अंदर क्या है? एयर। तो क्या लगता है लिक्विड एयर पे ज्यादा प्रेशर मारेगी तो ये दबेगा? ठीक है, एक लिक्विड का बबल है जो, अ, एयर का बबल है जो लिक्विड के प्रेशर से दब रहा है। किससे दब रहा है? तो वो कहेगा मैं भागूं, कहां भागूं? लिक्विड से दूर। तो वो धीरे धीरे ऊपर जाएगा, तो क्या उस पर प्रेशर कम होता जाएगा?
और फट फुट जाएगा ऊपर जाके। क्या ये ठीक बात है या गलत बात है? ठीक बात है। अब दूसरा केस, अगर मैं आपसे कहूं कि एक लिक्विड की ड्रॉप है, ये लिक्विड की ड्रॉप है, लिक्विड की ड्रॉप और बाहर एयर है, तो लिक्विड की ड्रॉप ज्यादा गाढ़ी है या एयर? बोलो। लिक्विड की ड्रॉप, तो प्रेशर अंदर की तरफ जाएगा या बाहर की तरफ? ऑनलाइन वाले बच्चों, तो ऐसा लग रहा है कि इसकी सरफेस बढ़ जानी चाहिए। उसकी सरफेस कैसी हुई थी? छोटी। इसकी सरफेस कैसी हो गई? बड़ी। ठीक है, अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि ये एक लिक्विड की ड्रॉप है, इस किसकी ड्रॉप है ये? लिक्विड की, भरा हुआ है लिक्विड, भरो मत क्योंकि मेरे को अंदर प्रेशर दिखाना है। इस लिक्विड की ड्रॉप पे प्रेशर लग रहा है, क्या लग रहा है? बाहर की तरफ। क्यों लग रहा है? क्योंकि बाहर इससे हल्का मीडियम है और ये थोड़ी देर में अपना एरिया बढ़ा लेता है। क्या ये बात ठीक है भूमि? पहले इसका रेडियस कितना था और अब कितना और बढ़ गया? ठीक है, तो पहले एरिया कितना था इसका? पहले एरिया था फोर पाई आर स्क्वायर और अब हो गया है four pi r plus delta r. गलत है या ठीक है? यहां तक बात ठीक है। अब जरा ध्यान दो, जो नया एरिया आया है वो क्या है? Four pi r plus delta r, दोनों को माइनस कर दो, चेंज इन एरिया कितना आया? क्यों चाहिए change in area? Surface energy change in area से निकलेगा। Four pi r plus delta r का स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर. मैंने फोर पाई बाहर ले लिया, कोई दिक्कत? बोलो। अब इसको और खोल सकते हो, क्या फॉर्मूला लगेगा? A square plus B square का फॉर्मूला लगाना आता है ना बेटा? Four pi r, four pi अंदर a square plus b square plus two a b minus इसमें क्या है? आर स्क्वायर. क्या कट रहा है बेटा? डेल्टा आर क्या है? क्यों है नेग्लिजिबल? क्योंकि डेल्टा आर छोटा होता तो डेल्टा आर का स्क्वायर तो और छोटा होगा। तो यहां लिख देना कि भैया delta r is very small, that is delta r का स्क्वायर is negligible. क्या है बात ठीक है बच्चों?
करना नेग्लिजिबल, तो डेल्टा ए कितना आएगा आपका? फोर पाई और ये टू आर डेल्टा आर, ये आपका डेल्टा ए है, eight pi R delta R, खत्म। अब वर्क डन क्या होता है? एनर्जी के इक्वल। एनर्जी क्या है हमारी? Sigma into change in area, अभी तो बताया था थोड़ी देर पहले। तो ये आ गया आपका formula, sigma into change in area. और इसको रोक के रखो। और एक प्रेशर के हिसाब से वर्क डन क्या होता है? हाँ, work done in terms of pressure और वॉल्यूम, तो क्या बोलते हो तुम? पी डॉट डेल्टा वी। हाँ बिल्कुल ठीक, work done is equals to P dot delta V. अभी तो बताया पीछे वर्क डन क्या था, पी डॉट डेल्टा वी क्या था बेटा? सिग्मा, सिग्मा डेल्टा ए। अच्छा डेल्टा वी को आप लिख सकते हो लेंथ इनटू डेल्टा ए, बोलो। तो डेल्टा ए से डेल्टा ए तो हो गया कंपेयर, प्रेशर क्या आया? सिग्मा बाय एल। ये बात ठीक है या गलत है? ठीक है बच्चों, ठीक है। अब यहां पर एरिया को अगर मैं लिखूं, वैल्यू पुट करूं तो, अगर यहां एरिया की वैल्यू पुट करूं तो बेटा आओ जरा देखो, यहां पर एरिया की वैल्यू पुट करो, चेंज इन एरिया की, जो पीछे अभी हमने करा है, एरिया की वैल्यू देखो क्या है, sigma into eight pi R delta R, ठीक है। और पीछे भी यही करो, पीछे एरिया की वैल्यू पुट करना, प्रेशर तो ठीक है, एरिया इनटू लेंथ में उस डेल्टा आर वाले एरिया को खोलो, डेल्टा आर वाले लेंथ को, ये सिर्फ इतने हिस्से का एरिया देखना क्या आएगा, P four pi R square multiply में इस एल की जगह पे मैं क्या लूंगा, कौन सी लेंथ लूंगा, डेल्टा आर। एक मिनट रुको, आर छोटे नहीं लिए बड़े लिए सारे, ठीक है। इक्वेट करने पर क्या क्या चीजें कट रही है जरा देखना बेटा।
डेल्टा आर से डेल्टा आर गया, एक आर से एक आर गया, फोर पाई से ये गया, तो पी क्या आया आपका? टू सिग्मा बाय आर। फिर से ध्यान दो, जब हमने ये वॉल्यूम लिया तो ये वॉल्यूम किसका था? ये वॉल्यूम था ये जो एक्स्ट्रा आया है। अब ये एक्स्ट्रा वॉल्यूम है कितना, कितना एरिया भाई? फोर पाई आर स्क्वायर। और लेंथ कितनी है जो एक्स्ट्रा है यहां पर? Delta R. एरिया मल्टीप्लाई में चेंज इन लेंथ क्या बन जाएगा? डेल्टा वी। बोलो काम चल जाएगा इससे बच्चों? अब फिर बच्चे कहते हैं इसको एक्सेस प्रेशर क्यों नाम दिया? इस ये जो डेरिवेशन है किस चीज की करी हमने? Excess pressure inside a liquid drop. तो क्यों है एक्सेस प्रेशर? क्योंकि बाहर एयर है और एयर लिक्विड के कंपैरिजन में कम प्रेशर रखती है, तो वो अपने आप को फैलाता है, तो प्रेशर बाहर की तरफ जा रहा है। बात ठीक है गलत है बच्चों? बोलो। लेकिन अगर यहीं पे आपसे बात करी जाए, ये तो लिक्विड की ड्रॉप थी, सोप होता तो सोप बबल, तो जो अभी हमने एक्सेस प्रेशर देखा टू सिग्मा बाय आर, उसको डबल कर देते, ठीक ठीक। अच्छा, अगर मैं आपसे बात करूं लिक्विड ड्रॉप की जगह एयर बबल की, एयर बबल को देखो आप पहले, लिक्विड के अंदर एयर बबल है, ये एयर बबल है। अभी इसका प्रेशर बढ़ेगा, इसका साइज बढ़ेगा या घटेगा? कम होएगा। तो जहां पर भी आपने प्लस लिखा था वहां सब जगह, हाँ, तो डेल्टा ए क्या आएगा आपका? डेल्टा हमारा क्या आया था? Eight pi R delta R, या माइनस लग जाएगा, और इसको फिर सॉल्व करेंगे वो जो पीछे सॉल्व करा था, हाँ, और प्रेशर क्या आ जाएगा? Minus two sigma by R. बोलो ठीक है या गलत है? ठीक है, excess pressure inside a liquid drop समझ में आ गया, excess pressure inside a bubble, air bubble समझ में आ गया। जरा इसको देखो।